दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मात्र पांच रुपए का एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे टू इस टू एट के रेशियो से स्टॉक bonus अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक के कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो पास्ट एक साल के अंदर में स्टॉक ने जो है 200% से भी ज्यादा का रिटर्न दे दिया है, जो कि एक साल के हिसाब से कुछ ज्यादा ही अच्छे रिटर्न्स हैं। स्टॉक का जो करंट प्राइस है सिर्फ 5.37 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 53 करोड़ की है, तो आप इसे एक माइक्रो कैप कंपनी कह सकते हो। स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो 30.3 का है, जो कि एवरेज है। बात करें स्टॉक की बुक वैल्यू की तो 1.57 रुपीस की है। Dividend यील्ड जीरो का है, मतलब कंपनी यहाँ पे Dividend नहीं देती है। Return on capital employed company का 9.84% का है एंड वही जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो 9.73% का है। अब आरओसीई और आरओई जो है 12 टू 15% एवरेज माना जाता है, ज्यादा भी कम नहीं है, बट हाँ एवरेज से थोड़ा सा कम हमें देखने को मिल जाता है। फेस वैल्यू स्टॉक की वन रुपीस की है एंड जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 0.27 का है, तो कंपनी के ऊपर ज्यादा डेट भी यहाँ पे अभी करंटली मौजूद नहीं है। अगर हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की, हम लास्ट वन ईयर को यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं। अगर सबसे पहले आप कंपनी की सेल्स देखोगे तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स सिर्फ 1.25 करोड़ की होती थी, वहीं 2023 में बढ़ करके 24.74 करोड़ पे आ चुकी है। लगभग 20-22 गुना कंपनी की सेल्स एक ही साल के अंदर में बढ़ गई है, जो कि काफी अच्छी बात है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो 2022 से पहले और 2022 में भी कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट नेगेटिव में था। 2022 में अगर बात करें तो नेगेटिव में था 0.17 करोड़ का, बट अभी 2023 में कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट पॉजिटिव में आया है एंड 1.99 करोड़ पे आ चुका है। तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी यहाँ पे पॉजिटिव में आया है, जो कि काफी अच्छी बात है। अगर बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 0.40 करोड़ का था, वहीं 2023 में बढ़ करके 1.46 करोड़ पे आ चुका है। उल्टा इस बारी कंपनी ने यहाँ पे 25% का टैक्स भी दिया है, जो कि पिछली बारी नहीं दिया था। तो आप देख सकते हो काफी अच्छी ग्रोथ हमें कंपनी के फाइनेंशियल्स में लास्ट वन ईयर के अंदर में देखने को मिली है। अगर बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो हमारे पास में जून 2023 वाले क्वार्टर का लेटेस्ट डेटा है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स यहाँ पे 42.90% का स्टेक होल्ड करते हैं एंड यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स यानी कि पब्लिक के पास में 57.10% का स्टेक है। अब चीजें छुपाऊंगा नहीं, आप क्लियरली देख सकते हो कि प्रमोटर्स लगातार अपना स्टेक यहाँ पे कम करते जा रहे हैं, जो कि किसी भी कंपनी के लिए और स्पेशली स्मॉल कैप कंपनी के लिए एक अच्छी बात नहीं है यहाँ पे। तो इस चीज का जरूर से ध्यान रखना। अगर बात करें अब इस स्टॉक के नाम की, तो कंपनी का नाम है विवांता इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है 541735। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक bonus अनाउंस कर दिया वन इस टू फोर के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के चार stocks हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल में जो चार stocks हैं वो पांच stocks में कन्वर्ट हो जाएंगे। आप इसको टू इस टू एट का भी रेशियो कह सकते हो, एक ही बात है। और पहले तो कंपनी ने इसकी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी थी, बट अब इस स्टॉक bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो कंपनी ने अनाउंस कर दी है एंड वो फिफ्थ ऑफ सितंबर की रहने वाली है।
अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके स्टॉक bonus का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि फिफ्थ ऑफ सितंबर से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.